नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सब्सक्राइबर को हाइड कर सकते हैं और सब्सक्राइबर हाइड करने के फायदे और नुकसान दूनों भी बात हम इस वीडियो में बताएंगे दोस्तो सस्क्राइबर हाइट तब किया जाता है जब आपका कोई वीडियो वाइरल हो जाए नहीं तो उससे पहले अगर आप सस्क्राइबर हाइट करते हैं तो कोई काम का नहीं है तो चलिए इस वीडियो में देखे कैसे किया जाता है सस्क्राइबर हाइट तो दोस्तों करते हैं यहां पे Chrome browser में क्योंकि Chrome browser काफी famous browser है और ज्यादा थरी speed की काम करता है तो आप Chrome browser में अपना YouTube open कर ले तो चलिए यहां से मैं अपना YouTube open कर लेता हूं कि देख सकते हैं जैसा कि यहां पर यूटूब open नहीं होने कारण है कि मैंने चैनल लिख दिया था तो एगेन मैं इसे हटा के YouTube कर लिख के और यहां पर सथ कर दिया ठीक है तो यहां पर मेरा YouTube open हो चुका है अब YouTube open होने के बाद आपको क्या करना है आपको simply आ जाना है अपने account में ठीक है और यहां से आपको request desktop site कर देना है ठीक है तो यहां पर request desktop site करने के बाद यह open हो रहा है open होने के बाद इस तरह से यह open हो जाएगा और आपको क्या करना है सब से उपर में आपका account जहां पे है आपका logo जहां पे है उस पे click कर देना है click करने के बाद आपको इस तरह से खुल जाएगा आपको जाना है डेक्स्ट यहां पर edit setting में ठीक है यहां पर इडिट सेटिंग में आने के बाद आपको जाना है सिंपली चैनल यहां पर इधर चैनल मिलेगा ठीक है तो यहां पर क्लिक कर देना है आप आपको जूम करके दिखा जेते हूं साथ आपको दिक्कत हो रहा होगा चलिए हम जूम करके दिखा जेते हैं तो यहां पर थे आप में बहुत साथ चीज जान सकते हैं यह पांसरों यह है यहां फेधर पर क्किलिक करते लिए इंगलिज में आप नीचे पे क्लिक करके यहां पे सेब पे क्लिक कर देना है ठीक है तो सेब पे क्लिक कर दीजेगा आपका सस्क्राइबर हाइड हो जाएगा तो दोस्तों यही है कि आपको सस्क्राइबर हाइड के हो जाएगा और यहां आप देख सकते हैं कि मेरा सस्क्राइबर हाइड हु यहाद अप्रिपूंस तो प्रविए अप्लों पहुती लोगी तुर्वी लाइक हमेट से रिखी जाएं क्यों परोगति और पलोगतने।